इस वीडियो में जानेंगे सीए कोर्स में कितना सारा ट्रेनिंग आप लोगों को करना पड़ेगा और कितना फी होगा और कब आप लोगों को ट्रेनिंग करना पड़ेगा। जो सीए कोर्स में ट्रेनिंग करना पड़ता है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल बताएंगे, कितना फी लगेगा, कैसे रजिस्ट्रेशन करना होता है, इस सब के बारे में स्टूडेंट्स कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। बच्चे के मन में डाउट आता रहता है ना कि इतना सारा ट्रेनिंग है, कब करना चाहिए, ये सब के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन है। बस आपको करना क्या है कि इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेना और कब से आप लोगों को ट्रेनिंग स्टार्ट करना चाहिए ये सब कुछ इसी वीडियो में पता चलेगा। एकमात्र ऐसा वीडियो होगा यूट्यूब पे जो कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन देगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो। जैसे कि स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है सीए कोर्स में तीन लेवल होता है। पहले लेवल को सीए फाउंडेशन, सेकंड लेवल को सीए इंटरमीडिएट और थर्ड और आखिरी लेवल को सीए फाइनल बोलते हैं। सीए न्यू कोर्स में अगर आप पहले लेवल का एग्जाम दे रहे हो, सीए फाउंडेशन कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या सीए इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो डायरेक्ट एंट्री से, आप लोगों को स्टार्टिंग में कुछ करने का जरूरत नहीं है। सबसे पहला काम क्या है फाउंडेशन वाले बच्चे को सीए फाउंडेशन का एग्जाम पास करना, इसके बाद इंटरमीडिएट में जाना। और डायरेक्ट एंट्री वाले बच्चों का क्या काम है कि इंटरमीडिएट का रजिस्ट्रेशन करना, उसके बाद एग्जाम देना। अभी ट्रेनिंग के बारे में अभी तक नहीं सोचना। मतलब ये क्लियर हो गया कि पहले सीए फाउंडेशन पे ध्यान दे, इसके बाद इंटरमीडिएट पे ध्यान दे, फाउंडेशन पास वाले बच्चे भी और डायरेक्ट एंट्री वाले बच्चे भी। अभी तक कोई डाउट आना नहीं चाहिए। जब आप सीए कोर्स में एंट्री लेते हो तो पहला ट्रेनिंग जिसको बोलते हैं ICITSS, IT और ओसी कोर्स का करना पड़ेगा। IT OC course के बारे में सिंपल एंड शॉर्ट में एक्सप्लेन भी करेंगे, लेकिन आपको IT OC course का ट्रेनिंग कब करना पड़ेगा डाउट आ सकता है। पंद्रह पंद्रह दिन का ट्रेनिंग होता है, रीजनल ब्रांच पे आप लोग ये ट्रेनिंग करना पड़ता है। आप चाहो तो आईटीओसी पूरे इंडिया में कहीं भी, भी कर सकते हो रीजनल ब्रांच पे। अब आईटीओसी कोर्स के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। देखो, information technology एक ट्रेनिंग पंद्रह दिन का, फिर ओसी एक ट्रेनिंग पंद्रह दिन का, यानी कि टोटल तीस दिन का ट्रेनिंग होता है। IT course में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। ओसी में अच्छे खासे फ्रेंड्स भी बनते हैं, जैसा फ्रेंड के बारे में आप सोच रहे हैं वैसा भी फ्रेंड बनते हैं। तो क्या ये ट्रेनिंग मैंडेटरी होता है सीए स्टूडेंट्स के? जिसका जवाब है जी हाँ। इस ट्रेनिंग के बिना आप आगे का काम स्टार्ट भी नहीं कर सकते हो। देखो, IT course, IT course का फी का बात किया जाए तो 6500 रुपया और ओरिएंटेशन कोर्स का, ओसी कोर्स का बात किया जाए तो 7000 रुपया फी होता है, पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। इसको कब कर सकते हो? तो यहाँ पे फर्स्ट लाइन में क्या लिखा हो, जैसे ही आप इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन करते हो, यानी कि फाउंडेशन पास करके इंटरमीडिएट कोर्स में जैसे रजिस्ट्रेशन करते हो या डायरेक्ट एंट्री से जैसे ही इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन करते हो, उसके जस्ट बाद भी आप कर सकते हो आईटीओसी कोर्स कंप्लीट। ऐसा डाउट आ सकता है, आपने आईटीओसी कंप्लीट कर लिया लेकिन इंटरमीडिएट का एग्जाम दिए और इंटरमीडिएट फेल कर गए तो क्या होगा? आपका आईटीओसी कोर्स का सर्टिफिकेट वैलिड हो, एक बार फिर से बोला है वैलिड होगा। इसके बारे में सोचने का जरूरत नहीं। आप चाहो तो ओरिएंटेशन कोर्स पहले कर सकते हो, बाद में आईटी, या पहले आईटी बाद में ओसी। इसका जरूरत कब पड़ता है? जैसे कि बच्चों आप लोगों को पता है कि सीए न्यू कोर्स में दो साल का आर्टिकलशिप होता है, और आर्टिकलशिप कब स्टार्ट कर सकते हो? जब आपका फाउंडेशन के बाद इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा। चाहे आप फाउंडेशन रूट से इंटरमीडिएट बोथ ग्रुप क्लियर करो या डायरेक्ट एंट्री रूट से इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर करो, तो उसके बाद आर्टिकलशिप स्टार्ट करना होता है। और आर्टिकलशिप कितने साल का होगा ट्रेनिंग? दूसरा ट्रेनिंग आर्टिकलशिप दो साल का। तो वही आर्टिकलशिप स्टार्ट करने से पहले आपको कंप्लीट करना पड़ता है आईटीओसी। आईटीओसी कंप्लीट होगा तभी जाकर के आर्टिकलशिप स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसका सही समय क्या है करने का? आपने इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर लिया फाउंडेशन पास करके या इंटरमीडिएट में डायरेक्ट एंट्री से, सबसे पहले इंटरमीडिएट का एग्जाम दीजिए। जब रिजल्ट का डेढ़ से दो मंथ का समय मिलता है ना, तो पंद्रह पंद्रह दिन का ये कोर्स होता है। रिजल्ट आने के बीच में कर लीजिए कंप्लीट। आपको ऐसा लगता है कि बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा, जैसे ही बोथ ग्रुप क्लियर होगा उसके बाद आपको आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो उससे पहले क्या होगा, रिजल्ट आएगा तभी तो पता चलेगा कि आपका बोथ ग्रुप क्लियर होगा। उससे पहले आप आईटीओसी कंप्लीट करके रखो, जैसे ही रिजल्ट आएगा बोथ ग्रुप क्लियर होगा, आप दो साल का आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं तीसरे ट्रेनिंग के बारे में, ICITSS। एक होता है एडवांस आईटी, दूसरा एमसीएस। इस दोनों को कब करना होगा? आपका कंप्लीट होगा आर्टिकलशिप, लेकिन आर्टिकलशिप कंप्लीट होने के बाद दो साल का, लेकिन फाइनल एग्जाम में अपीयर करने से पहले एडवांस आईटी और साथ में एमसीएस का ट्रेनिंग, ये भी कहां रीजनल ब्रांच पे जाके करना होता है, पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। यानी कि दो साल का आपका आर्टिकलशिप कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको एडवांस आईटीटी और साथ में एमसीएस का ट्रेनिंग कंप्लीट करना होगा, जो कि पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। अगर बात किया जाए एडवांस आईटीटी का तो सात हजार पांच सौ फी है और एमसीएस का सात हजार फी है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना होता है? रजिस्ट्रेशन करने के लिए ICAI online registration official website है, वहां पे जाकर के इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है। देखो स्टार्टिंग में आपको आईटीओसी कंप्लीट करना है, जैसे ही आईटीओसी कंप्लीट होगा उसके बाद सीए इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर होगा। इसके बाद क्या होगा, आप दो साल का आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। बिना आईटीओसी कंप्लीट किए हुए आप आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हो। तो पहला ट्रेनिंग हो गया आईटीओसी, इसके बाद दो साल का आर्टिकलशिप, इसके बाद आपको हो जाएगा एडवांस आईटीटी और साथ में एमसीएस। और एक और इंपॉर्टेंट बात, आप दो साल के आर्टिकलशिप कंप्लीट करने के बाद एडवांस आईटीटी और एमसीएस का ट्रेनिंग करोगे, ये दोनों ट्रेनिंग किए बिना आप सीए फाइनल के एग्जाम में अपीयर नहीं कर सकते। कम से कम सीए फाइनल का एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले तक ये दोनों ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाना चाहिए।
इतना आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होगा, आप सीधा सीए फाइनल के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। अब आप लोग जिस टॉपिक पे बोलोगे डिटेल में वीडियो बना दिया, आईटीओसी दो साल का आर्टिकलशिप, एडवांस आईटीटी एमसीएस के बारे में, तो उस टॉपिक पे मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा। बाकी स्टूडेंट्स मैंने शॉर्ट में आप लोगों को आइडिया दे दिया कब क्या कौन सा ट्रेनिंग करना होता है और कितना ट्रेनिंग सीए कोर्स में कम से कम करना होता है, जिससे आप सीए फाइनल के एग्जाम में अपीयर कर लो। और हाँ, वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो।